नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं अक्टूबर फर्स्ट एंड सेकंड वीक के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर को जो environment and science and technology से रिलेटेड है। ऐसा कंटेंट जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, आज के सेशन में कवर हम करने वाले हैं। आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं नोबेल प्राइज 2022 को। यहाँ पे इस सेशन में बहुत सारी ऐसी बातें आज सीखेंगे जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम अक्टूबर फर्स्ट से लेके 14th ऑफ अक्टूबर के इंपॉर्टेंट कंटेंट को आज हम कवर करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले कंटेंट्स देख लेते हैं कि आज के सेशन में क्या ऐसा महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले कंटेंट में देखेंगे नोबेल प्राइज 2022, ठीक, जिसमें कि उसके बाद हम कवर करेंगे कि डिफरेंट अलग-अलग रीजंस, अलग-अलग सेक्टर के जो नोबेल प्राइज, नोबेल लॉरेट होते हैं, नोबेल प्राइज विनर होते हैं, तो वो सभी नोबेल लॉरेट और किस कंट्रीब्यूशन के लिए इनको मिला है नोबेल प्राइज, ये हम समझेंगे। उसके बाद ये जो वीक है, कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट है, नोबेल वीक है ना, वाइल्ड एनिमल वाइल्ड लाइफ जो है वीक, उसके बाद वर्ल्ड स्पेस वीक, और उसके बाद देखेंगे रामानुजन प्राइज को भी देखेंगे, है ना, क्यों इसको सहस्त्र रामानुजन प्राइज कहा जाता है ये भी समझेंगे, और nineteenth Indian air force day ये भी हम समझेंगे। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जैसा कि हम पढ़ते हैं, हम एनवायरनमेंट साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हम इसके स्टैटिक और जीके दोनों पार्ट को कवर करने का प्रयास करते हैं, जो रेलेवेंट होता है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्पफुल हो सकता है। और हम सेशन को अच्छा थोड़ा पावर करने के लिए, थोड़ा बेहतर प्रेजेंटेशन के लिए, आपके लिए ज़्यादा ये फ्रूटफुल हो ये सेशन, दैट्स वाई हम इसमें कुछ ट्रिक्स, कुछ एमसीक्यूज, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, कुछ मोटिवेशन चीज़ें लेकर भी आते हैं, ताकि अल्टीमेटली आप अपने टारगेट को, अपने गोल को बेहतर तरीके से उसे सेट कर सको, उसे अचीव कर सको। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट कंटेंट है, 2 मिनट का है, इसको समझ लेते हैं, फिर हम नोबेल प्राइज की ओर मूव करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, अक्टूबर का 1 से लेकर 10 तारीख तक का ये जो समय, तो 1 से लेकर 10 अक्टूबर का ये समय कई मायनों में बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि अगर आप देखते हैं, अगर आप देखते हैं 2 अक्टूबर से, देखिए 1 से 10 अक्टूबर तक का ये समय मैंने कहा है, तो अगर हम 2 अक्टूबर से लेकर अगले 7 दिन, यानी कि सीधा सीधा कह सकते हैं 2 से 8 अक्टूबर तक का जो समय है, जो कंप्लीट वीक जो होती है, ये वीक बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये इनिशिएटेड है, प्रारंभ किया गया है नेशनल वाइल्ड लाइफ वीक। हम भरे यहाँ पे नेशनल लिख रहे हैं क्योंकि भारत सरकार इसे सेलिब्रेट कर रही थी, लेकिन एक्चुअल में ये यूनाइटेड नेशन का इनिशिएटिव था, ये ग्लोबल लेवल पे भी मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों किया जाता है? रीजन बहुत साफ है, कोई भी डे को सेलिब्रेट इसलिए करते हैं क्योंकि आ, उसके प्रति अवेयरनेस फैलाया जा सके। ये डे भी कुछ ऐसा ही था कि पहले एक बार सोचा गया कि फ्यूचर में वाइल्ड एनिमल्स तो खत्म हो सकते हैं, फिनिश हो सकते हैं, तो क्यों ना उसके प्रति अवेयरनेस फैलाया जाए, ठीक है। तो इस अवेयरनेस के लिए ये बनाते हैं, ठीक है। तो ये डे, आ, ये वीक आपको याद रखना है। अब इसी वीक में ही अगर हम 3 तारीख से स्टार्ट करेंगे तो 3 तारीख से स्टार्ट करते हैं तो 3 तारीख से लेके 10 तारीख तक का हमारा जो वीक होता है वो होता है नोबेल वीक, जिसमें कि नोबेल प्राइज के जो उस वर्ष के जो विजेता हैं उनके नामों की घोषणा की जाती है। याद रखेंगे, नोबेल प्राइज दिया नहीं जाता उस दिन, केवल नॉमिनेशन, केवल अनाउंसमेंट किया जाता है, केवल उनकी घोषणा की जाती है। वो तो दिया जाता है 10 दिसंबर को, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो ये नोबेल वीक होगा 3 से लेके 10 अक्टूबर तक का। देन यहाँ पे देख रहे हैं कि वर्ल्ड स्पेस वीक है ना, यहाँ पे विश्व अंतरिक्ष सप्ताह, जिसमें कि 4 अक्टूबर से लेके 10 अक्टूबर का ये समय देखते हैं, ये वो समय होता है। तो याद रखिएगा 4 अक्टूबर 1957 को यूएसएसआर यानी कि दुनिया का पहला ऐसा सैटेलाइट स्पेस में भेजा गया था, जिसे यूएसएसआर ने भेजा था, उसका नाम था स्पुतनिक फर्स्ट, ठीक है। स्पुतनिक फर्स्ट जो है इसके द्वारा भेजा, इसको भेजा गया था। तो उस डे को सेलिब्रेट करने के लिए यूनाइटेड नेशन का ये इनिशिएटिव है, क्योंकि पूरी दुनिया में कोई पहला ऐसा देश था जो प्रथम बार अंतरिक्ष की ओर गया था, जिसका सैटेलाइट गया था, वो था यूएसएसआर, और स्पुतनिक फर्स्ट जो है उस सैटेलाइट का नाम था। तो इसलिए 4 अक्टूबर को माना जाता है। तो 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर तक का वर्ल्ड स्पेस वीक होता है, ये बातें ध्यान रखनी है। नाउ अब हम मूव करते हैं, इसके डिटेल ये सब दिए हुए हैं, क्यों माना सेलिब्रेट किया जाता है, आप इसे अलग से नोट करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अपने यहाँ पे देख रहे हैं कि 2 से अक्टूबर 8 अक्टूबर तक हमने सेलिब्रेट करते हैं। भारत में फर्स्ट टाइम जो है 7 जुलाई 1955 को ये सेलिब्रेट किया गया है ना, और प्रत्येक वर्ष 2 अक्टूबर से पूरे वीक के लिए मनाया जाता है, है ना। 1956 से वन्यजीव सप्ताह मनाया गया। देखो ये जो है आपका क्या है, 1955 में वन वाइल्ड लाइफ जो है डे जो है सेलिब्रेट किया गया, और जो नीचे देख रहे हैं 1956 से वन्य जीव सप्ताह मनाया गया। ये पर्टिकुलरली डे है, ठीक है, वन्य जीव दिवस के लिए है, और उसके बाद यहाँ पे पूरे वीक के लिए, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम, अब देखते हैं हम दूसरा कि 4 से 10 अक्टूबर जो है, जो, आ, जो है हमारे पास जो इंटरनेशनल या वर्ल्ड स्पेस वीक है, इसमें आप देखते हैं कि ये इसरो और अटल इनोवेशन मिशन जो है भारत सरकार का ये अलग से इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया जब ग्लोबल लेवल पे यूनाइटेड नेशन ने अनाउंसमेंट कर दिया, ठीक है। कब किया? 1999 में, 1999 में। तो भारत सरकार ने इसे जो है अब आगे बढ़ाने का जिम्मा लिया है, तो इसरो और अटल इनोवेशन मिशन की मदद से इसे सलाह जो है सेलिब्रेट किया गया है, ठीक है, वर्ष 2022 में। नाउ ये जो बात आती है अब नोबेल प्राइज की, अब इसे हम समझते हैं और नोबेल वीक की बातें भी आप इसमें बेहतर तरीके से जान जाएंगे। तो देखिए, अगर नोबेल प्राइज की हम बात करते हैं तो कितने सेक्टर में दिया जाता है, कब कब दिया जाता है और क्यों दिया जाता है, किसके द्वारा दिया जाता है, सभी चीज का सॉल्यूशन इस स्लाइड में है।
अगर आप यहाँ पे बात करें नोबेल प्राइज के, ये है रिनाउंड साइंटिस्ट अल्फ्रेड नोबेल साहब। अब वो क्या है, डायनामाइट का इन्वेंशन किया था उन्होंने, आविष्कार किया था, जो बेसिकली एक एक्सप्लोसिव है, एक विस्फोटक है। ये जो डायनामाइट है ये उस समय की एक बहुत बड़ा एक इन्वेंशन माना जाता है, बहुत बड़ा आविष्कार माना जाता है, ठीक है। और वो अपने जीवन में अर्जित की गई कुल संपत्ति को जो है बैंक में रखे तो उसके बाद उससे ब्याज से जो मिलने वाली जो रकम है उसको जो है प्रतिवर्ष उसी रकम का यूज किया जाता है और प्रतिवर्ष क्या है, नोबेल पुरस्कार जो विजेता होते हैं उनको ये प्राइस दिया जाता है। ये अमाउंट बहुत भारी भरकम अमाउंट है, कभी स्टैटिक वाले पार्ट में इन सभी बातों को हम डिस्कस भी करेंगे। लेकिन बात यहाँ पे है कितने सेक्टर में दिया जाता है, तो कितने सेक्टर में दिया जाता है, जैसे मैंने पहले ट्रिक बताया भी है, दोबारा इसको बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि जिन्होंने नोट नहीं किया था। इमेजिन करिए आपकी जॉब लगी है, नौकरी लगी है, किस पे, एमपीसीएल पे, तो यहाँ पे M P C L P और इसके बाद देखते हैं ये है आपका ई। तो एम पी सी एल पे, यानी कि जैसे बी पी सी एल होता है ना, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, ऐसे एम पी सी एल मान के चलिए, जैसे कि हम कहते हैं मध्य प्रदेश कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो एम का मतलब मेडिसिन, जिसे हम फिजियोलॉजी भी कहते हैं, पी का मतलब होता है फिजिक्स, जिसे हम क्या जो है भौतिक शास्त्र कहते हैं, केमिस्ट्री रसायन विज्ञान, लिटरेचर एल, पीस का जो है पी, जिसे हम कहते हैं क्या कहते हैं, उसे शांति कहते हैं, और उसके बाद इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र। इतने सेक्टर में दिया जाता है, ठीक है। तो कितने सेक्टर हो गए भाई, टोटल छह सेक्टर हो गए, छह क्षेत्रों में दिया जाता है। अच्छा, यहाँ पे कब कब दिया जाता है, तो जैसे मैंने नोबल वीक कहा था ना, तो तीन से लेके तीन, यहाँ पे चार, फिर पांच, फिर छह, फिर सात, और उसके बाद देखेंगे सीधा दस, आठ और नौ को कुछ नहीं दिया जाता। ये सब के सब क्या है, अक्टूबर मंथ है, तो इसीलिए क्या है, तीन से लेके दस अक्टूबर का जो समय है, ये जो समय है इसे नोबेल वीक कहा जाता है। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। अब हम बात करते हैं कि जो अब डिफरेंट टाइप के जो सब्जेक्ट हैं, तो किस सब्जेक्ट से रिलेटेड कौन से प्रकार की संस्था के द्वारा यह नोबेल प्राइज दिया जाता है। सबको नोबेल प्राइज ही कहेंगे, लेकिन किसी संस्था के द्वारा ये इनिशिएटेड है, उसके द्वारा ये क्या है, दिया जाता है। अल्टीमेटली सबके सब नोबेल प्राइज ही हैं। जैसे हम बात करते हैं स्टार्टिंग फर्स्ट से करते हैं, फिजियोलॉजी जो होता है एक्चुअल में कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट ऑफ नोबेल असेंबली है ना, एक नोबेल समिति है, तो उसमें उस समिति के अलग-अलग मेंबर है, जैसे नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी, वैसे देख रहे हैं कि यहाँ पे कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट जो स्वीडन का है, है ना, ये जो है इनकी जो कमेटी है, ये कमेटी के द्वारा ये इनिशिएटेड था, यहाँ पे इनके द्वारा दिया जाता है Karolinska institute of Nobel prize या नोबेल असेंबली। तो ये फिजियोलॉजी सेक्टर में क्या है, नोबेल प्राइज है ना, इनके द्वारा, इनके स्मृति में दिया जाता है, इनके मेमोरी में दिया जाता है, है ना, इनको याद, इनके याद में क्या है, ये नोबेल प्राइज दिया जाता है, ठीक है। तो फिजियोलॉजी वाली बात समझ में आई, जिसे चिकित्सा भी कहेंगे, मेडिसिन भी कहेंगे। उसके बाद पी के बाद देखो, एम के बाद देखो पी, पी जैसे देखते हैं फिजिक्स, तो फिजिक्स में देखते हैं royal Swedish academy of sciences, यहाँ पे भी royal Swedish academy of sciences और यहाँ पे भी royal Swedish academy of sciences, ठीक है, स्वीडिश मतलब स्वीडन। तो इनके द्वारा ये क्या दिया जाता है, क्या दिया जाता है आपकी, इवन ये जो देख रहे हैं कि ये जो अर्थशास्त्र है, ये जो फिजिक्स है और ये जो केमिस्ट्री है, royal Swedish academy of sciences के द्वारा ये दिया जाता है, ठीक, ये बात ध्यान रखना है। उसके बाद अगर आपको पूछा जाए कि शांति के सेक्टर में नोबेल प्राइज किनके द्वारा दिया जाता है, है ना, तो यहाँ पे नोबेल प्राइज जो मिलता है नॉर्वे की नोबेल, नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी के द्वारा ये इनिशिएटेड है, उनके द्वारा ये दिया जाता है, और साहित्य का स्वीडिश एकेडमी के द्वारा दिया जाता है। इस प्रकार चीज़ें आपको याद रखनी है, ये अलग-अलग प्रकार की चीज़ें आपको एग्जाम में हेल्प करेंगी। अच्छा, आपको यहाँ पे याद रख लेना है कि लास्ट जो आपका इकोनॉमिक्स का जो नोबेल प्राइज़ है उसे हम 1968 में स्थापित किए थे और फर्स्ट ईयर फर्स्ट टाइम हमने 1969 मतलब ठीक नेक्स्ट ईयर में प्रथम बार दिया गया था। इसे स्वीरिंजेस रिक्स बैंक प्राइज भी कहा जाता है, इसका हम डिस्क्रिप्शन आगे देखेंगे भी, स्वीरिंजेस रिक्स बैंक, ठीक, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। तो काफ़ी पहले से फर्स्ट टाइम कब दिया गया था, 1901 से प्रारंभ हुआ था, है ना। एक्सरे की जो खोज किए थे डब्ल्यू रॉन्टजन, उनकी, उनको सबसे पहले जो है उनको डब्ल्यू रॉन्टजन को क्या है फिजिक्स के सेक्टर का पहला नोबेल प्राइज मिला था, ओवरऑल भी पहला ही है वो, ठीक है, ये बातें ध्यान रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अब स्टेप बाय स्टेप वही बात जो मैं आपको बता रहा था, छह श्रेणियों में दिया जाता है, एमपीसीएल पे वो ट्रिक है, इसके बेस पे याद रखेंगे। Now come to the part कि अब एम से स्टार्ट करते हैं, मेडिसिन से स्टार्ट करते हैं। तो मेडिसिन सेक्टर में जिनको नोबेल प्राइज मिला है, केयरफुली समझना, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। जैसे हमारे पूर्वज कौन थे भाई, हमारे पूर्वज तो मंकी थे, बंदर थे, और इसलिए मंकी के बहुत सारे क्या हैं, उनके जो जीन्स हैं वो हमारे भी, भी मिलते हैं, ठीक है। उनके भी चार हाथ पैर हैं, हमारे भी चार हैं। वो पेड़ों पे हैं, है ना, दो हाथ को क्या करते हैं और दो हाथ और दो पैर को अप्लाई को वो यूटिलाइज करते हैं उनके रहने के स्थान के आधार पर। और हम भी क्या है उसे यूज़ करते हैं, लेकिन हमारा पैर का काम क्या है, चलना है, हाथ का काम दूसरे एक्टिविटी को करना है। लेकिन अगर हम बात करते हैं हमारे पूर्वजों के बारे में, खासकर ह्यूमन बीइंग के पूर्वज की पर्टिकुलरली बात करें, यानी कि मानव के ही मानव पूर्वज, ठीक, ये बात समझ में आई। जैसे हम होमोसेपियन सेपियंस हैं, हमारा, हम अभी जो आधुनिक मानव है उसका नाम है होमोसेपियंस। इसके पहले नियरथेंडल मानव था, उसके पहले और भी बहुत सारी पढ़ते हैं, जैसे क्रोमेग्नान मानव है ना, क्रोमेग्नान। वैसे आप एक पढ़े होंगे, एक नए प्रकार के मानव की खोज हुई है, या कह सकते हैं इन्होंने साहब ने श्वेते पाबो, स्वंते पाबो ने क्या किया, जीनोमिक स्ट्रक्चर, जीनोम संरचना है ना, नब्बे के दशक में ही जीनोम संरचना का अध्ययन करना प्रारंभ किया गया था। तो उन्होंने क्या किया कि जीनोम स्ट्रक्चर को उन्होंने अच्छे से रीड किया, पकड़ा, उसको स्टडी किया। जीनोम क्या होता है अभी आप समझ जाएंगे। जेनेटिक स्ट्रक्चर को हम कंप्लीटली स्टडी करते हैं, उनके डीएनए को। तो अगर हम बात करते हैं डीएनए को, तो ये डीएनए क्या है, दुनिया की सबसे स्थायी चीजों में से एक चीज है। This is the most stable, uh, like thing of the world. तो अगर हम डीएनए की बात करते हैं तो अगर उसके डीएनए के स्थायित्व इतना ज़्यादा है तो आज कहीं पे किसी का कहीं ब्लड गिर गया या कहीं पे सलाइवा या थूक गिर गया या किसी पर किसी का बाल खरोच के कहीं गिरा गया है और समथिंग कुछ भी है, वो डीएनए को पकड़ के क्या स्टडी किया जा सकता है और वो आसानी से पता लगाया जा सकता है। इवन आप अपने दादा परदादा और पास्ट की चीज़ों को भी जान सकते हैं, क्योंकि जेनेटिक स्ट्रक्चर जो है, है ना, सबका अलग-अलग होता है और कुछ चीज़ें ऐसी सिमिलरिटीज़ होती है खासकर हमारे सिबलिंग्स में या हमारे पूर्वजों में, हमारे जो वंशज में। तो आप आपके पूर्वज कौन है आप आसानी से पता लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन पहले करना क्या होगा, आपका जेनेटिक स्ट्रक्चर को स्टडी करना पड़ेगा। तो इधर उधर की बातों को यहाँ पे रिलेट करते हुए हम फाइनली इसे समझते हैं कि स्वांते पाबो ने the concerning the genomic concerning the genome of activist hominins and the human evolution, ठीक है, तो इसको, इसकी खोज के लिए उनको क्या है, नोबेल प्राइज मिला है फिजिक्स, सॉरी मेडिसिन के सेक्टर में, जिसमें इन्होंने ये देखा कि वर्तमान इंसानों से जो लुप्त हो चुके इंसानों के पूर्वज के प्रसार को जानने और पहचानने का उन्होंने बहुत बड़ा जिम्मा उठाया और उसको स्टडी कर डाला फाइनली, जो पूरी तरह से एक असंभव काम था। जैसे हमारे पूर्वज, आज के इंसानों के पूर्वज कौन है, नियरथैंडल मानव, ठीक है, उनकी उन्होंने जी, जीनो, जीनोमिक सीक्वेंसिंग की, है ना, जीनोम सीक्वेंसिंग की, लाइक इस प्रकार का आप यहाँ पे देखिएगा, ये जैसे हमारे पूर्वज हैं और पूर्वज जैसे कि अलग-अलग क्षेत्रों में पाए जाते थे दुनिया के, है ना। देखो यहाँ पे देखते हैं कुछ अफ्रीकन कंट्री में, कुछ यूरोपियन कंट्री में, कुछ यहाँ पे देखते हैं। और ये जो अभी आज हम देख रहे हैं ये होमोसेपियंस हैं। हमारे पूर्वज कौन है, नियरथैंडल, और उनका जो जीन है 1 से 2% हमारे में अभी भी मिलता है। लेकिन उन्होंने क्या खोज डाला कि एक ऐसा मानव भी था हमारे पूर्वज में जिसका नाम था डेनिसोवा। ये डेनिसोवा जो है उस मानव के जीन की भी उन्होंने खोज कर ली और उसका अंश मिलता है मानव में, उसका अंश मिलता है मानव में। और उन्होंने ये बता दिया कि हमारे पूर्वज जो थे, है ना, और नियरथैंडल थे, क्रोमेग्नान थे और भी थे, लेकिन यहाँ पे डेनिसोवा भी था। ये बात समझ में आई। तो अब वापस उस स्लाइड पे चलते हैं, जो चीज़ें बेहतर से क्लियर होगी। तो देखिए उसमें ये लिखा है, स्वांते पाबो ने एक बहुत ही असंभव काम किया कि हमारे इंसान, अभी वर्तमान इंसान के जो पूर्वज है नियरथैंडल, उनकी इन्होंने जीनोमिक सीक्वेंसिंग की, उनके जीएनए का, डीएनए का उन्होंने क्या किया, स्टडी किया।
और ये खोज निकाला कि उन्होंने, हमने एक खोज निकाला डेनिसोवा मानव के बारे में, ठीक है, ऐसे पूर्वज के बारे में जो उन्होंने खोज निकाला जिसे हम डेनिसोवा कहते हैं। तो उन्होंने ये, जब ये इतना बड़ा जो है एक करामात कह सकते हैं, इतना बड़ा वो जो चमत्कार उन्होंने स्टडी करके बता दिया आपको। जीनोमिक स्ट्रक्चर, जैसे आपको पता है ना डीएनए क्या होते हैं, इस प्रकार डबल स्टैंडर्ड होते हैं। अब इसमें डबल स्टैंडर्ड होते हैं तो ऐसा करके इसमें क्या पूरा इनका जेनेटिक स्ट्रक्चर होता है, उसमें बेसिकली जीन्स होते हैं और वो जीन्स ही किसी भी लक्षण को अगले पीढ़ी में रिप्रेजेंट करने के लिए क्या है, वो क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये बात समझ में आई भाई? आप टॉल क्यों हैं, आप गोरे क्यों हैं, काले क्यों हैं, सांवले क्यों हैं, आपके बाल कर्ली क्यों हैं, ये सब चीज़ों के पीछे रीज़न क्या है? जीन होता है। आप जो चीज़ जैसे भी दिखते हैं, जो भी चीज़ें आपके ओवरऑल जो है आपकी शारीरिक बनावट है, उसके पीछे क्या है, अल्टीमेटली जीन का ही रिस्पॉन्सिबल है, जीन का ही सबसे बड़ा योगदान है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो अगर हम ये चीज़ समझ लें, हमारे पूर्वज के जीन, हमारे पूर्वज के बारे में कैसे जानेंगे भाई? उनका डीएनए जो है मिल जाएगा। उसका डीएनए कैसे मिलेगा? क्योंकि वो दुनिया का सबसे स्थायी चीज़ है। मान लो हड्डी मिल गया, मान लो कोई ऐसा चीज़ मिल गया, जैसे कि यहाँ पे हम पढ़ेंगे भी, इन्होंने क्या किया है, देखो यहाँ पे स्कल है ना, खोपड़ी को और उसके जो स्केलेटल पार्ट को उन्होंने स्टडी किया है, ठीक है। वहां पे भी वो तो अल्टीमेटली है ही डीएनए का पार्ट, तो उन्होंने स्टडी कर लिया फाइनली। आगे बढ़ते हैं बात, तो यहाँ पे उन्होंने देखा कि अफ्रीका से सात सत्तर हजार वर्ष पहले प्रवास हुए कारण आ, जो है आज के मानव होमोसेपियंस में लुप्त हो चुके पूर्वजों से क्या है जीन ट्रांसफर होके आए हैं, और इंसानों में ये जीन्स जो है आ, जो है काफी अहमियत रखते हैं, क्योंकि आपकी जो इम्यूनिटी है या आपकी जो बनावट है, आपकी ओवरऑल जो जेनेटिक स्ट्रक्चर है, अल्टीमेटली वो पूर्वजों से ही इनहेरिट होके आए हैं, ठीक है। जैसे माता और पिता का जो जीन होता है वो संतानों में जाता है, है ना। तो या माता और पिता का जो जीन, माता और पिता में जो जीन आया होगा, उनके माता पिता यानी कि दादा दादी, उनके हम कह सकते हैं वो पहले दादा दादी यानी परदादा परदादी समथिंग से आया होगा। और ऐसे पीछे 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 चलते जाएंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि हम होमोसेपियंस के स्टार्टिंग में पहुंच जाएंगे। और होमोसेपियंस के स्टार्टिंग में जाएंगे तो वो कहाँ से आया होगा, वो नियरथेंडल से आया होगा। तो नियरथेंडल का लास्ट और होमोसेपियंस का फर्स्ट, आपस में बहुत सारे जीन का जो है आपस में क्या समानता दिखेगी। अगर नियरथेंडल के ऐसे पीछे चले जाएंगे तो और कुछ मानव, और पीछे चले जाएंगे तो और कुछ दिखेगा। और ऐसा करते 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 हम देखेंगे तो एक जो सिमिलैरिटी होगी वो मंकी से रहेगी, ठीक है, बंदरों से रहेगा। ये बात समझ में आई? जैसे हमारे हाथ और पैर हमारे घुटने तक नहीं पहुंच पाते, हमारे हाथ जो अपने घुटने तक पहुंच पाते हैं जब आप खड़े हैं तो, लेकिन जैसे ही पहले आप पुराने मानव को देखेंगे, नियरथेंडल, क्रोमेग्नान और बाकी जो मानव को देखेंगे, हो सकता है डेनिसोवा भी हो सकता है, तो उनके हाथ हो, नीचे तक जाते थे।
ठीक है, नीचे तक जाते थे, यानी कि आप जो झुक के नीचे छूते हैं तो वो उनके हाथ पैर, जो उनके हाथ जो है काफी नीचे तक जाया करते थे। ऐसे बहुत सारी इनकी बातें हैं, कभी स्टैटिक पार्ट में उसे समझेंगे भी। तो यहाँ पे बातों को समझिए कि ये जो आप देख रहे हैं, ये जो मानव की सीक्वेंसिंग है, जो ह्यूमन बीइंग की जो सीक्वेंसिंग है, उनके डीएनए की जो सीक्वेंसिंग है, इसके आधार पे आप समझेंगे कि जो डीएनए है वो होमोसेपियंस या डीएनए डेनिसोवा जो है आपके नियरथेंडल, नियरथेंडल से होमोसेपियंस में आया है ना। वो जो जीन, वो जो डीएनए स्ट्रक्चर है वो काफी सारी समानता दिखी, जिसके आधार पर उन्होंने क्या कहा, स्वंते पाबो ने ये कहा कि भाई एक और मानव था जिसका नाम था डेनिसोवा, और डेनिसोवा का भी जीन तो मिलता है। इसके आधार पर ये प्रूफ किया गया। तो ये बहुत बड़ी खोज थी, है ना। यहाँ पे इस बड़ी खोज के कारण इनको क्या है, मेडिसिन के सेक्टर का क्या मिला था, नोबेल प्राइज मिला था। ये बात क्लियर हो गया। तो ये केमिकल मॉडिफिकेशन, फ्रेगमेंटेशन, कंटामिनेशन के बाद, यानी फिर विभिन्न प्रक्रियाओं के बाद जो है फाइनली उसका स्टडी किया गया, है ना। ये बात ध्यान रखना, एक बहुत बड़ा ये क्या है, खोज है। दूसरी बात करते हैं हमारे पास फिजिक्स के सेक्टर का। तो फिजिक्स के सेक्टर का जो नोबेल प्राइज मिला है, है ना, किनके द्वारा दिया जाता है, जैसे हमने शुरुआत में पढ़ा है Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा दिया जाता है, है ना। उन्होंने क्या किया, जो जिनको नाम मिला है, जिनको अवार्ड मिला है, जिनको जो नोबेल लॉरेट है, उनका नाम है ये Alain Aspect, John F Clauser और एंटन जिगलर को, ये तीनों को मिला है। किसके लिए? क्वांटम फिजिक्स में इनके क्या है, एक अभूतपूर्व कार्य के लिए। वो अभूतपूर्व कार्य क्या है? उन्होंने ये बताया कि जो उलझे हुए फोटान है, फोटान का मतलब क्या होता है, फोटान क्या एनर्जी के पैकेट को फोटान कहते हैं, ठीक है, एनर्जी के पैकेट, ऊर्जा के बंडल को फोटान कहते हैं, जिनको इन्होंने क्वांटम इंटेंगलन, इंटेंगलमेंट कहा, ठीक है, के साथ उनके प्रयोगों में बेल असमानताओं के उल्लंघन एवं अग्रणी क्वांटम सूचना के विज्ञान के लिए उन्होंने सम्मानित किया। बेसिकली आप इतना समझिए, क्वांटम फिजिक्स में उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए, जिसमें कि क्या कहा गया कि उसमें यह कहा गया कि क्वांटम फिजिक्स को एक सिद्धांत के द्वारा प्रतिस्थापित नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके जो मान होते हैं, इसके जो वैल्यूज होते हैं, है ना, वो, वो सीधा क्या होते हैं, वो वेरिएबल्स का यूज करते हैं, वो वेरिएबल का यूज करता है। ये बातों को ध्यान रखना है आपको, केवल एक ही चीज समझनी है, क्वांटम फिजिक्स में इनका योगदान के कारण आपको यहाँ पे बेल, बेल असमानता क्या है और ये सब चीजों पे हम अभी नहीं पढ़ेंगे, है ना। इस पर हम अगर स्टडी करेंगे तो बहुत सारी बातें और नई निकल के आएगी, ठीक। तो ये तीन नाम याद रख लेना, क्या क्या नाम मैंने कहा, ये तीन नाम है, एलन एस्पेक्ट, ठीक है, जॉन एफ क्लॉजर और एंटन जिगलर, ठीक है। ये वन बाई वन, ये वन टू और थ्री आपस में ये लिंक्ड है भाई, है ना, तीनों का नाम ये इस प्रकार। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। ये जो है डिस्क्रिप्शन डिटेल दिया हुआ है, अगर आप नोट करना चाहें तो।
उसके बाद देखते हैं केमिस्ट्री। तो केमिस्ट्री में क्या है, कैरोलिन आर बर्टोजी को, मॉर्टन मेंडल को, मेल्डल को और के बेरी शार्पलेस को। इन्होंने क्या किया, क्लिक केमिस्ट्री और बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए वर्ष 2022 का नोबेल केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज मिला है। और बेसिकली शार्पलेस साहब जो है उनको सेकेंड बार नोबेल प्राइज मिला है। इससे पहले उनको एक बार और मिल चुका था वर्ष 2001 में। तो ये जो देख रहे हैं ये 2001 का डिस्क्रिप्शन है, बाकी ये जो देख रहे हैं ये वर्ष 2022 का है। तो शार्पलेस साहब ने क्या किया, क्लिक केमिस्ट्री शब्द पर एक बड़े पैमाने पर काम किया। और मेल्डल साहब ने क्या किया, ट्राइजोल नामक एक विशेष रासायनिक संरचना के बारे में खोज की जो इसके बहुत बड़े यूसेज हैं, एप्लीकेशंस हैं। और बर्टोजी साहब ने क्या किया, जो क्लिक जो प्रतिक्रिया थी उसको विकसित करने का काम किया, जो जीवित जीवों के अंदर काम कर सकते थे उसे उन्होंने बायो, क्योंकि वो जीवित चीजों के लिए बायो ऑर्थोगोनल प्रतिक्रिया, जिन्होंने ये क्या है पूछा जाए तो भाई ये, ये शब्द ही उन्होंने कॉइंड किया, वो शब्द ही उन्होंने निकाला है, बायो ऑर्थोगोनल प्रतिक्रिया, है ना, उसके लिए ये दिया गया। तो आपको जैसे बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। फिजिक्स में किसके लिए योगदान दिया गया था, तो क्वांटम फिजिक्स, ठीक। क्वांटम फिजिक्स को किसी एक, एक कंसेप्ट पर नहीं बांधा जा सकता, वो क्योंकि वेरिएबल्स का यूज करता है। दूसरा केमिस्ट्री के बारे में अगर हम बात करेंगे तो कैरोलिन, मॉर्टन और बेरी शार्पलेस को तीनों को दिया गया। अब यहाँ पे बात करते हैं तो ये है क्लिक केमिस्ट्री, और क्लिक केमिस्ट्री का यहाँ पे नीचे देख रहे हैं क्या है, उसका जो है यूटी, उसका जो है एप्लीकेशन है ना, वही क्लिक, क्लिक जो है केमिस्ट्री का जो यूज किया, उसके प्रतिक्रिया का यूज किया, और उसी को क्या है जीवित जीवों के अंदर कैसे वो काम करेगा, तो काम करने पर उसको कहा गया बायो ऑर्थोगोनल प्रतिक्रिया। प्रतिक्रिया मतलब जो, जो रिएक्शन करता है, जो रिफ्लेक्ट करता है, वो सब के लिए, है ना। और मेंडल साहब के लिए ट्राइजोल नाम की एक रासायनिक संरचना के बारे में उन्होंने क्या किया, ये खोज किया। तो इस प्रकार हम बात करते हैं, ये आपकी केमिस्ट्री का है। Now come to the part, next part, जिसमें हम देखेंगे, डिस्क्रिप्शन लिखना चाहें तो डिटेल नोट कर सकते हैं, बट आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं हमारे पास आता है, है ना, एम पी सी, उसके बाद के बाद आ जाता है सीधा एल। एल का मतलब है सीधा क्या है, लिटरेचर। लिटरेचर यानी साहित्य। तो 2022 का साहित्य का जो नोबेल प्राइज मिला था, क्या किनको मिला था, एनी एर्नॉक्स को मिला था। एनी एर्नॉक्स को मिला था बेसिकली किसके लिए, उन्होंने क्या है वो ऐसा लिटरेचर उन्होंने जो, जो महिलाओं के, महिलाओं के उनको उत्थान कह सकते हैं, या फिर उनके जो ये कह सकते हैं खुले विचारों को प्रदर्शित करते हुए इनके, इनका जो है लिटरेचर, अ, जो है इन्होंने लिखा, और इसके लिए इनको क्या है नोबेल प्राइज मिला था। पर्टिकुलरली जो इसके बारे में लिखा है, देखिए, साहस और नैदानिक तीक्ष्णता जिसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति व्यवस्थाओं और सामूहिक प्रतिकम-, प्रतिबंधों को उजा-, उजागर करती है के लिए दिया गया। इतना डिफिकल्ट चीज़ों को अब ये तो लिखना, ये तो समझना पड़ेगा क्योंकि इसी के लिए दिया गया था।
लेकिन पर्टिकुलर इतना डिफिकल्ट ना करके सीधा सीधा एक बात याद रखिएगा, है ना, कि एनी के जो, जो है लेखन में क्या है, साहस होती है, संवेदनाएं होती हैं, और बेसिकली उनके जो विषय होते हैं वो सामाजिक असमानता की बात करते हैं, जो अंतरंग संबंध होते हैं, जो शिक्षा के बाद समय और स्मृति के माध्यम के, आ, के साथ सामाजिक वर्गों को आगे बढ़ाने का जो काम करते हैं, ऐसे अनुभवों को वो क्या करते हैं, इस प्रकार लाइक वो लिखते हैं अपनी किताबों में, ठीक। और उनका जो ओवरऑल कहा जाए, ये बहुत सारे ऐसे लाइक गर्ल्स स्टोरी, महिलाओं पर, है ना, महिलाएं क्या सोचती हैं एकांत में, और ऐसी बहुत सारी जो हैं वो असमानता या जब भी अब लाइक उसके साथ भेदभाव किया जाता है तो क्या परिस्थितियों से वो गुजरती हैं, बेसिकली ऐसे बहुत ही संवेदनशील मुद्दों पर वो उनका जो है बेसिकली लिखा वो लिखते हैं। तो एनी एर्नॉक्स, ये बात याद रखिएगा, साहस और नैदानिक तीक्ष्णता के लिए और वह व्यक्तिगत स्मृति के लिए व्यवस्थाओं एवं सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करने वाले ऐसे ऐसे साहित्य के लिए उनको क्या है, नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है। ये बात ध्यान रखना है। और बाकी आगे चीज़ों को हम समझेंगे, है ना, आगे हम समझेंगे कि आगे इस जो है एनी एर्नॉक्स के बारे में और क्या की चीज़ें हो सकती हैं। तो बेसिकली उसके डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, ज़्यादा डिटेल आपको पढ़ना है तो अकॉर्डिंगली पढ़ सकते हैं। बट अब सीधा मूव करते हैं हम पीस की ओर। तो शांति के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार मिला है, तो तीन, आपको पता है रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर हो रहा है, तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे मानव अधिकार संगठन हैं जो इनके अधिकारों के लिए क्या है, लड़ रहे हैं कि हमेशा क्या होता है, वॉर या युद्ध जो होती है क्या करती है, ये नुकसान करती है। हमेशा क्या होती है, इससे क्या है आपका कह सकते हैं कि आर्थिक लेवल पर भी, मानसिक लेवल पर भी, शारीरिक लेवल पर भी, या ओवरऑल कहा जाए दो शब्दों में, है ना, इकोनॉमिक डिस्ट्रक्शन भी बहुत होता है, आर्थिक क्षति भी होती है, और इंफ्रास्ट्रक्चरल डिस्ट्रक्शन यानी कि अवसंरचना की क्षति भी बहुत होती है। तो इस समय यहाँ पे देखिए जो नोबेल प्राइज मिला है वर्ष 2022 का पीस या शांति के क्षेत्र में किनको मिला है, तीन संगठन, बेलारूस, ये भी क्या है यूएसएसआर का पार्ट रहा था बेलारूस, दूसरा रूस की जो है मानवाधिकार संगठन मेमोरियल नाम की कहा जाता है, ये जो मेमोरियल संगठन है रशिया की सबसे बड़ी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है। और बेलारूस की जो है मानवाधिकार अधिवक्ता है ना, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट एलिस बालियात्स्की, ठीक है, और यहाँ पे Russian human right organisation Memorial और यूक्रेनी मानव अधिकार संगठन सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज को ये प्रदान किया गया है। ये तीनों नाम इस वर्ष के पेपर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको पता है रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर हो रहा है।
अब इन तीनों संगठन को चुना गया, दो संगठन और एक व्यक्ति है, है ना, इन तीनों को चुना गया। तो ये बेसिकली क्या है, रूस को एक मैसेज देने का भी काम किया कि युद्ध जो है हमेशा विनाशकारी होता है और इसलिए शांति के लिए इनको क्या है, तीनों को नोबेल पुरस्कार मिला है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना, ये बातें आपको बहुत हेल्प करेंगी जब भी यहाँ पे देखेंगे कि ये आप नोबेल या पीस के बारे में पर्टिकुलरली बात करें तो पीस के बारे में हमारे हमेशा ये होता है कि ऐसा कोई भी अभूतपूर्व काम जो किसी देश की राजनीतिक स्थिरता के लिए अच्छा हो, वैश्विक ग्लोबल या ग्लोबल जो है स्टेबिलिटी के लिए अच्छा हो, वैश्विक शांति के लिए अच्छा हो, इन सब चीज़ों को खास का प्रायोरिटी दिया जाता है। तो यहाँ पे भी ऐसा ही है, जिसमें कि हम देखते हैं कि सत्ता की आलोचना जितना ज़्यादा करेंगे सरकार उतना ही ज़्यादा क्या होगी, अकाउंटेबल होगी। तो कभी सरकार का समर्थन करने के बजाय उसका आप विरोध किया कीजिए, क्योंकि कुछ ऐसे पॉलिसीज होते हैं, कुछ ऐसी नीतियां होती हैं, वो नीतियां अगर गलत हुई तो वहां पे सरकार पर दबाव आता है। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि प्रशंसा ना करें, लेकिन आप सरकार की नीतियों की आलोचना यदि हम करते हैं तो सरकार उसके प्रति ज़्यादा जागरूक रहती है और वो अगली बार ये प्रयास करती है कि मैं ऐसा कोई भी नीति नहीं बनाऊंगा, ऐसा कोई भी पॉलिसी नहीं बनाऊंगा ताकि मेरा क्रिटिसिज्म हो। कोई भी प्रकार के जो स-, योजनाएं होती हैं, खासकर जो है एक वेलफेयर काम के लिए होती हैं, एक वेलफेयर स्टेट की स्थापना के लिए होती हैं, लोक कल्याणकारी कार्यों के लिए होती हैं। लेकिन अगर हम सरकार की हाँ में हाँ मिलाते चलेंगे तो सरकार कभी गलत भी करेगी तो आप हाँ में हाँ मिलाने पर क्या है, उनके जो वेलफेयर काम है वो क्या है, रुक सकते हैं, या उन पर उनके जो अच्छा, उनकी जो है आप कह सकते हैं उनके हितों की रक्षा नहीं हो पाएगी। तो सरकार के अच्छे कामों की प्रशंसा भी करनी चाहिए और खराब कामों के लिए या नीतियों पे कहीं पे कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पे भरपूर आलोचना करनी चाहिए, ताकि क्या है सरकार के प्रति, सरकार के कानों में, कानों तक ये बात पहुंच सके और वो अपनी पॉलिसी को अमेंड कर सके या बेहतर पॉलिसी बना सके। मीडिया का काम भी यही होता है, आप जानते हैं, इसलिए मीडिया को लोकतंत्र का फोर्थ पिलर कहा जाता है, ताकि सरकार की ज़्यादा से ज़्यादा सरकार को आईना दिखाना उनका मुख्य काम है, ना कि सरकार का, सरकार जो कहे उनके हाँ में हाँ मिलाना है। सरकार का अगर हाँ, सरकार की कही गई बातों को या जो वो उन्होंने योजना बनाया है उसको केवल और केवल प्रचारित करने का काम करे, केवल वो क्या करे, आप लाइक उनके हाँ में हाँ मिलाए, तो अगर वो कभी जो है कोई गलत पॉलिसी भी बनाया है, जैसे कि हाल ही में आप जानते हैं, मैं किसी विशेष योजना का नाम नहीं लूँगा, लेकिन एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट या पूर्व के गवर्नमेंट के द्वारा समय-समय पर कुछ ऐसी योजनाएं आई हैं जिसका क्या है आलोचना किया गया है, उसमें मीडिया की बखूबी भूमिका भी रही है। लेकिन समय के साथ आप जानते हैं कि यहाँ पे भारत के संदर्भ में अगर बात किया जाए तो मीडिया को अभी पूरी तरह से अपने वास्तविक काम को भूल गई है।
वास्तविक काम उसका क्या है? सरकार को आईना दिखाना, ताकि सरकार अपना फेस देख सके मैं कुछ गलत कर रहा हूं, जिससे कि वो उसकी अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगी, उसकी जो है उत्तरदायित्व की क्षमता बढ़ेगी, या उस उत्तरदायित्व के प्रति क्या है उसमें आत्मबोध होगा उसको। और अगर ऐसा होने पर क्या है, सरकार दबाव में आती है और दबाव में आने पर क्या है वो अच्छा काम करती है, फिर भी नहीं सुधरती है तो अगले जो इलेक्शन होते हैं उसमें सरकार को सरकार को जो है जनता सबक सिखाती है। लेकिन जनता तक ही सरकार के गलत कामों तक जो लेकर जाता है वो है मीडिया। वो प्रिंट मीडिया हो सकता है, वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो सकता है, वो सोशल मीडिया हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है, है ना। और आजकल यूट्यूब भी एक बहुत बड़ी भूमिका में है, क्योंकि बहुत सारे फ्रीलांसर जो हैं पत्रकार इसमें अपनी बातों को रख रहे हैं। तो मुद्दे की बात क्या है कि सत्ता की आलोचना करना एक जो है आपका राइट है, अधिकार है। अगर आप ऐसा करते हैं तो सरकार जो है उसके उत्तरदायित्व यानी कि उसकी जो अकाउंटेबिलिटी है वो बढ़ती है, और इससे क्या है वहां के नागरिकों के हितों की रक्षा होती है। आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि आलोचना करने पर आपको कोई फायदा नहीं है, आपको फायदा है, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष दोनों तरीके से, दोनों तरीके से, क्योंकि ऐसा करने पर सरकार अपने अकाउंटेबिलिटी को समझती है ज्यादा बेहतर तरीके से। नहीं समझती है तो अगला टेन्योर आएगा इलेक्शन में, उसे हम परास्त कर सकते हैं। लेकिन सरकार के अच्छे काम और बुरे कामों को आपको पहचानने आना चाहिए। कैसे पहचानेंगे? तो लॉजिक सिंपल है कि लोक कल्याणकारी यानी वेलफेयर काम होने चाहिए, जिसके साथ साथ क्या है देश की प्रगति भी जुड़ी हो। ठीक है, ये बातें ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे बेलारूस, यूक्रेन और रूस के कारण जो है उन तीनों को दिया गया, जिसके कारण क्या है एक वैश्विक लेवल पे एक संदेश गया कि रशिया जो है और यूक्रेन जो है, बेलारूस जो है, वो वो बेल्ट जो है जो क्या युद्ध प्रभावित क्षेत्र है, है ना, वहां पे पीस देने पर हम एक शांति के प्रति क्या एक मैसेज दे रहे हैं, है ना, वैश्विक यानी ग्लोबल लेवल पे हम एक पीस स्थापित करने का प्रयास कर रहे हैं। चलिए बात करते हैं स्वेनिंजेस रिक्स बैंक प्राइज जिसे कहते हैं, नोबेल प्राइज इकोनॉमिक्स के सेक्टर में जो तीन लोगों को दिया गया है, है ना, Ben S Bernanke, Ben S Bernanke, और इनका जो काम था, क्या काम था, हम उन्होंने दे, अब देखेंगे कि वो क्या किया था। द ग्रेट डिप्रेशन, सदी की या आप कह सकते हैं शताब्दी की जो सबसे बड़ी कह सकते हैं जो हमारे पास जो है आर्थिक संकट था, ग्लोबल रिसेशन था, उसको उन्होंने स्टडी किया था और उसके आधार पर कुछ निष्कर्ष निकाले थे, है ना, उसके लिए दिया गया था। और दूसरा Douglas W Diamond and Philip H Dybvig को, ठीक है, ये क्या किया था उन्होंने, उन्होंने ये भी क्या कहा था कि बैंक जो है ये बहुत बड़ी भूमिका में होते हैं किसी भी अर्थव्यवस्था में। तो दोनों को मैं शामिल कर दूंगा तो क्या कहूंगा, फाइनली किसके लिए दिया गया था नोबेल प्राइज? बैंकों और वित्तीय संगठनों, संकटों पर शोध के लिए। तो वित्तीय संकट पर शोध बेसिकली किन्होंने किया, किया था? बेन एस बर्नानके ने किया था। और बैंकों का जो भूमिका उन्होंने किसने बताया था? इन दोनों ने बताया था, डगलस डब्ल्यू डायमंड ने और फिलिप एफ डाइबविक ने। ठीक है, ये बातें ध्यान रखनी है। चलिए समझते हैं क्या है, इसमें भी कुछ नहीं है, आप अपने हिसाब से समझ सकते हैं अकॉर्डिंगली। इन्होंने ये कहा, बर्नानके ने ये कहा, देखिए ये बेसिकली क्या थे कि अमेरिका का जो सबसे बड़ा केंद्रीय बैंक है, ठीक है, फेडरल बैंक, उनके जो है ना ये क्या है, उसके जो है मुख्य, मुखिया थे। तो उस समय क्या है, 2008 में आपको पता होगा कि आर्थिक मंदी आई थी, ग्लोबल रिसेशन आया था, खासकर कहाँ, अमेरिका में, और उसका प्रभाव दुनिया के अलग-अलग क्षेत्रों में पड़ा था, भारत में भी पड़ा था। ठीक, तो उस समय क्या है, ये मुखिया थे उस बैंक के, तो उन्होंने क्या कहा, देखा कि 1930 के समय में जब दुनिया की जो सबसे बड़ी आर्थिक संकट आई थी, उस समय उन्होंने क्या किया, उस समय का उन्होंने विश्लेषण किया, एनालिसिस किया, और एनालिसिस के बाद उन्होंने ये पाया कि दो महत्वपूर्ण उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि बैंक कैसे बैंक सुविधाओं को जारी रखना उस समय, उस तत्कालीन समय में 1930 के ग्रेट डिप्रेशन में एक बहुत ही बड़ा एक क्रूशल फैक्टर था, निर्णायक एक कारक था। पहला पॉइंट समझ में आया कि कैसे क्या है, बैंक क्या है, बैंक की जो सुविधाएं होती, जो उनके सर्विसेज मिलते हैं, वो डिप्रेशन से हमको क्या है बाहर निकालने में कैसे मदद करते हैं। एक निष्कर्ष ये निकाला। दूसरा ये कहा कि अगर बैंक में सुचालित विनियमन के महत्व को समझाने में भी मदद की, और उन्होंने ये कहा कि खराब से खराब समय, उस समय भी क्या है, कुछ बैंकों की माली हालत बहुत खराब थी, फिर भी वो किस भूमिका के साथ उस डिप्रेशन में मदद किए, ये उन्होंने दूसरी पॉइंट बताया। ये बात सबको समझ में आई। अच्छा, अगर ये बात समझ में आ गया है तो इसका जो निष्कर्ष है वो वर्तमान में उन्होंने 2008 के समय में, जब ग्रेट डिप्रेशन नहीं 2008 का रिसेशन आया था, उसमें अमेरिका को आगे बढ़ाने में या फिर कहा जाएगी तत्कालीन समय में जो उन चुनौतियों को दूर करने में, ये बेसिकली क्या है, इसी प्रकार के सिद्धांतों का उन्होंने उपयोग किया होगा, क्योंकि ये निष्कर्ष तो अभी निकल के आ रही है और 2008 आपकी प-, काफी पहले की बात है। उस समय तो वो एक्चुअली वो फील्ड में थे, वो खुद ही बैंक में थे। अभी उनके समय में वो पहले 1930 का जो है निष्कर्ष था, उसको 2008 के समय में भी उन्होंने उपयोग किया होगा, और फाइनली उसको फाइनली ये बताया कि ये जो चीज़ें होती हैं ये हमेशा क्या है, बेहतर वित्तीय संकट, वित्तीय संकट के बेहतर जो है प्रबंधन में मदद करती है। ये बात सबको समझ में आया। और बैंकों के बारे में जो कहा गया था, डायमंड और डाइबविक ने दोनों ने क्या किया, एक ऐसा मॉडल, एक ऐसा सैद्धांतिक मॉडल प्रस्तुत किया कि बैंकों की उपस्थिति बहुत आवश्यक है समाज को ऊपर उठाने में, समाज में जो, जो, जो कह सकते हैं जो भेदभाव है, उस भेदभाव को दूर करने में जो बैंकों के द्वारा जो लोन आवंटित किए जाते हैं, जो जमा, जो है बीमा जो आवंटित किए जाते हैं, बीमा जो कराया जाता है, है ना, तो इसमें एक बड़ी भूमिका होती है सामाजिक उत्थान में।
है ना। सामाजिक उत्थान में एक बड़ी भूमिका होती है, इसके बारे में उन्होंने बताया। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताया कि जैसे कुछ लोग आप बैंक में पैसे जमा करते हैं, कुछ लोग बैंक से पैसा लेते हैं लोन के फॉर्मेट पे, और बीच में मीडिएटर कौन है? बैंक है। बैंक किसी को पैसा जमा भी करता है, किसी को पैसा देता भी है। तो इसी का प्रयोग करते हुए, इसी जो क्रेडिट का प्रयोग करते हुए हम निवेश यानी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और एक बेहतर जो है यहाँ पे दिया हुआ देखिए कैसे जो है आधुनिक जो है बैंक नियमन को रेगुलेशन कैसे कर सकते हैं, उसकी नींव कहाँ पे है। तो जो बचत करता है यानी कि जो जमा करता है और जो उधार करता है, जो वहाँ पे जो लोन लेते हैं, उनके बीच में काम मध्यस्थता यानी मीडिएटर के रूप में कौन काम करता है? बैंक काम करता है। तो इसी, इसी उधारकर्ताओं की साख यानी क्रेडिट का जो है उपयोग करते हुए हम ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि ऋण के लिए वो ऋण जो है आने वाले समय में कैसे हम इन्वे-, इन्वेस्टमेंट करें और वो इन्वेस्टमेंट सही दिशा में होगा या नहीं, या उसके आधार पर हम आकलन कर लेते हैं कि इन्वेस्टमेंट का सबसे बेहतर से बेहतर क्या है उपाय या बेहतर से बेहतर तरीका क्या हो सकता है, और इस विनि-, निवेश को जो है, जो इन्वेस्टमेंट को हम आगे क्या है संचालित कर सकते हैं। ये बात क्लियर हो गया आप सभी को? तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ये चीजें डिस्क्रिप्शन दी हुई है, आप, आपको कोई चीज समझने में दिक्कत भी हुई होगी तो अकॉर्डिंगली पढ़ेंगे तो चीजें क्लियर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं हम, अब आप आगे बढ़ते हैं एक बड़े रेनाउंड साइंटिस्ट, रेनाउंड मैथमेटिशियन, भारत के सबसे बड़े मैथमेटिशियन में से एक, ठीक है, इनका नाम है सर श्रीनिवास रामानुजन। इनके बारे में कहा जाता है ये इनफाइनाइट यानी कि अनंत को जानते थे, a man who knew infinity, ठीक है। काफी कम समय में 32 वर्ष की आयु में जो है इनकी डेथ हो गई थी। और बेसिकली क्या है, है ना, इनके बारे में ये कहा जाता है कि इन्होंने क्या है विश्व स्तर पर एक बड़े बड़े साइंस मैथमेटिशियन रहे हार्डी, उनके साथ क्या है ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में क्या है शोध किए थे। उसके बाद हम बात करते हैं कि इनका जो है एक इतना बड़ा जो है योगदान है मैथमेटिक्स सेक्टर में कि हम कहते हैं कि इनको कहा जाता है कि उन्होंने मैथ जो है रामानुजन नंबर भी दिया था। रामानुजन नंबर को हम पहले के सेशन में डिस्कस कर भी चुके थे। फिर भी आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि रामानुजन नंबर किसे कहा जाता है। और इसके बाद देखेंगे कि इसके बाद आगे समझते हैं कि जो रामानुजन पर जो उनको जो है एक सम्मान में उनके जो है बेसिकली देखिए वो तमिलनाडु के पास एक गांव था, एक क्षेत्र है इरोड, वहाँ पे ये बिलोंग करते थे। और वो क्या है बेसिकली उनका जो योगदान है उस योगदान को सम्मानित करने के लिए या इनकी याद में, इनकी स्मृति में जो है जो है रामानुजन पुरस्कार दिया जाता है। किसको दिया जाता है? ऐसे मैथमेटिशियन जिनकी आयु 32 वर्ष या उससे कम हो, इन्हीं को दिया जाता है। तो वर्ष 2022 का जो रामानुजन प्राइज किनको मिला है, तो यहाँ पे देखिए है ना, यूकिंग तांग, जो क्या है, university of California Berkeley USA में है, ये पदस्थ हैं, एसोसिएट जो है प्रोफेसर हैं, ठीक है। तो इन्होंने इनको जो है रामानुजन पुरस्कार दिया जाता है। यहाँ पे शस्त्र रामानुजन पुरस्कार दिया जाता है। तो शस्त्र का मतलब क्या है, एक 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 एकेडमी है जिसका नाम है जो भारत के तमिलनाडु में है, है ना, वहाँ सनमुखा कला विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं अनुसंधान अकादमी, यानी कि कह सकते हैं Shanmugha Shanmugha arts and science and technology research academy, इसका मतलब है शस्त्र, है ना, ये नाम से दिया जाता है क्योंकि इन्हीं के द्वारा ये स्थापित किया गया है। तो किनको मिला है भाई, ये जो है, ये जो साइंटिस्ट हैं, ये जो मैथमेटिशियंस हैं, इनको नाम, इनका नाम है, याद रखिएगा बड़ा इंपॉर्टेंट है, यूकिंग तांग। यूकिंग तांग को ये दिया गया है वर्ष 2022 का रामानुजन प्राइज या अवार्ड, ठीक। अब बात करते हैं इंडियन एयरफोर्स डे। तो इंडियन एयरफोर्स डे जो है बेसिकली कब मनाया जाता है, वो है 8 अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है इसी डेट को, क्योंकि 8 अक्टूबर 1932 को हम हमारे लाइक उस समय तो हम ब्रिटिश इंडिया थे और ब्रिटिश इंडिया के द्वारा जो है इंडियन एयरफोर्स जो है उस समय स्थापित की गई थी, ठीक है। तो उसी को, उसी की याद में हम प्रतिवर्ष 8 अक्टूबर को ही क्या मनाते हैं, इंडियन एयरफोर्स डे मनाते हैं। कुछ बातें इसमें समझ लीजिए जो काम की है, है ना, क्या काम की है। देखिए 8 अक्टूबर को हम सेलिब्रेट करते हैं, है ना। चंडीगढ़ पे इस बार हमने क्या किया, वहाँ स्थान पर हमने एयर फोर्सेस का जो है पूरा प्रदर्शन किया, डिफरेंट अलग अलग चीज़ें, जैसे कि अब तक आप सुनते थे तेजस के बारे में। तेजस क्या है एग्जाम में कई बार पूछा है, लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट है, हल्का लड़ाकू विमान है, दुनिया का सबसे आ, बहुत ही आ, कह सकते हैं मोस्ट पॉपुलर लड़ाकू विमान में से एक विमान है ये तेजस, ठीक है। हल्का भी है और बहुत ही शानदार इसका जो है परफॉर्मेंस है। तो इसके अलावा वैसे यहाँ पे देखिए अब L C H I light combat helicopter, इसका नाम है प्रचंड। प्रचंड के बारे में आगे मैं डिस्क्रिप्शन भी बताऊंगा और पहले हमने इसे अलग से यूट्यूब में दिया भी था डिटेल। तो प्रचंड बहुत बड़ा एक इम्पॉर्टेंट कंटेंट है इस बार के एग्जाम के लिए, क्योंकि तेजस जैसे ही ये भी बहुत फेमस है। ये ऊंचाई पर, हिमालय की ऊंचाई पर, हाई एल्टीट्यूड पर भी ये काम कर सकता है। ये बातें ध्यान रखनी है। एयरफोर्स की बात करें तो एयरफोर्स की स्ट्रेंथ को कुछ महत्वपूर्ण जो आ, कह सकते हैं एयरफोर्स के जो रक्षा उत्पाद हैं, रक्षा के जो बड़े बड़े क्या हैं, एयरक्राफ्ट हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं और दूसरे जो बड़े बड़े रक्षा उपकरण हैं उनके बारे में अगर आप देखें, जैसे Sukhoi, MiG 29, Jaguar, Rafale, Rafale को इंपोर्ट किए थे, जैगुआर को भी हम इंपोर्ट किए थे, मिग को भी हम इंपोर्ट किए थे, सुखोई को भी, ऐसे बहुत सारे। I L seventy eight जो बेसिकली रिफ्यूलिंग में जब चलते विमान में हमको रिफ्यूल करना होता है तो I L seventy eight use करते हैं, यानी पुनः ईंधन भरने का काम करते हैं, है ना। ये जो टॉम हॉक, ये प्रकार के जो हेलीकॉप्टर्स वगैरह हैं, है ना, ये सब चीज़ें जो है बेसिकली क्या है, एयरफोर्स की स्ट्रेंथ है, उसकी जो है कह सकते हैं उसका जो पावर है, शक्ति है।
और वैसे हम हेलीकॉप्टर की बात करते हैं तो ध्रुव हेलीकॉप्टर है, चिनूक हेलीकॉप्टर है, अपाचे हेलीकॉप्टर है, है ना, एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर है। ये सब क्या है, एयरफोर्स का स्ट्रेंथ है, उसकी शक्ति है। हमारा एयरफोर्स क्यों पावरफुल है, क्यों दुनिया की चौथी बड़ी हम एयरफोर्स शक्ति है। We are the fourth largest country in the term like कह सकते हैं हम उसके पावर की कॉन्टेक्स्ट में हम कह सकते हैं दुनिया की चौथी बड़ी वायुसेना शक्ति है। ये बातें ध्यान रखनी है। तो 8 अक्टूबर के बारे में चीज़ें ध्यान रख लेंगे। अच्छा, थोड़ा बहुत स्टैटिक का पॉइंट देख लेते हैं, लेकिन हम पहले थोड़ा सा क्या समझ लें, इसके बारे में समझ लें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये है आपका क्या है, आपका प्रचंड। प्रचंड हेलीकॉप्टर क्या है, अब तक हमारे पास कोई ऐसा हेलीकॉप्टर नहीं था जो ऊंचाई पर जाकर, यानी हिमालय की हाई एल्टीट्यूड पर जाकर क्या है काम कर सके। हम विदेशी ही हेलीकॉप्टर पर हम निर्भर थे। तो 1999 की करगिल वॉर के बाद भारत में ये ज़रूरत महसूस हुई कि क्यों ना हम भी बनाएं ऐसे टाइप के हेलीकॉप्टर जो हाई एल्टीट्यूड पर काम कर सके, और वहां से स्टार्ट किया गया था, है ना। देखो आपको ये बात ध्यान रखनी है, 1999 में ये भी इनिशिएटिव लिया गया था और 1999 से हमने क्या सबमरीन बनाने का भी क्या है जिम्मा लिया था, वहां से स्टार्ट किए थे। तो सबमरीन का जो अलग सीरीज हम पहले के सेशन में कवर भी किए हैं कि 1999 से प्रारंभ हुई और 2001 से लेकर 2030 तक 30 वर्षों का हमने टारगेट रखा है। प्रोजेक्ट 75 वगैरह सब उसी के अंदर आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बात आती है हेलीकॉप्टर बनाने का भी, खासकर हाई एल्टीट्यूड हेलीकॉप्टर, ज़्यादा ऊंचाई पर काम करने वाला हेलीकॉप्टर हम बनाने का वहां पे फाइनली ये डिसीजन लेते हैं और फाइनली हम बनाते हैं दुनिया का एकमात्र ऐसा अटैक हेलीकॉप्टर जो हाई एल्टीट्यूड पर काम करता है। भाई कहेंगे दुनिया के पास नहीं है क्या? है, लेकिन हिमालय जैसे हाई एल्टीट्यूड वाले इस रेंज पर काम करने वाला अटैक हेलीकॉप्टर नहीं है। ठीक, तो यहाँ उसका नाम क्या है, उसका नाम है प्रचंड। और ये जो प्रचंड है हम देख रहे हैं, इस प्रचंड के बारे में याद रखिएगा 5000 मीटर तक वो क्या कर सकता है, टेक ऑफ टेक ऑन कर सकता है, वहां पे लड़ सकता है, उतर सकता है समथिंग। ठीक, किसने बनाया? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया है। ये दो इंजन वाले हेलीकॉप्टर हैं। जैसे कि अक्सर आप पढ़ते हैं ना, अक्सर आप पढ़ते हैं कि मिग सीरीज के कुछ हेलीकॉप्टर जो हैं, उसके जो एयर जो है मतलब एयरक्राफ्ट वगैरह हैं वो क्या है, लाइक क्या बोलते हैं, जो दुर्घटना हो गया तो दुर्घटना में होने के बाद फाइनली क्या है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, पायलटों की डेथ हो जाती। क्यों होती, कभी नोटिस किए? क्योंकि उसमें एक ही इंजन है और वो आउटडेटेड हो चुका है, लेकिन भारत सरकार अभी भी उसे यूज कर रही है। एक्चुअल में तो उसे रिटायर कर देना चाहिए। तो वो जो है, जो उन्नीस से ही, 1985 से हम खरीदे, अभी सोचिए 2022 है, ठीक है, और वो आउटडेटेड हुए ही कम से कम 20 साल से ज़्यादा हो चुके हैं। उतना पुराना क्या है हमारे पास जो मिग सीरीज़ के जो हैं, खासकर मिग जो है 29 वगैरह हैं, ये सब जो चीज़ें हैं ये अब जो है उपयोग नहीं करना चाहिए या डबल इंजन वाले करने चाहिए। हो सकता है मिग सीरीज के कुछ हो भी, लेकिन पर्टिकुलरली जो दुर्घटनाग्रस्त हो वो होता है वो सिंगल इंजन वाला, है ना। तो यहाँ पे क्या है, ये, ये जो आपका हेलीकॉप्टर है ये डबल इंजन वाला है, जिसमें कि हम कहेंगे ध्रुवास्त्र जैसे और मिस्ट्रल 2 जैसे मिसाइल छोड़ सकते हैं। ध्रुवास्त्र क्या है, है ना, नाग मिसाइल का एडवांस मिसाइल है। मिस्ट्रल 2 भी ऐसा मिसाइल है, ठीक है, जो बेसिकली क्या है हमने यूएसए से इंपोर्ट किया था, तो उसे भी हम क्या कर सकते हैं, इस प्रकार के हेलीकॉप्टर से लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। इसे आर्मी और एयरफोर्स दोनों यूज कर सकती है। इसमें हाईली नेविगेशन सिस्टम है, जीपीएस इनेबल्ड है कह सकते हैं। और अब तो हम नाविक इनेबल्ड वाली बात करेंगे, हम जीपीएस को अब बाय बाय कहेंगे, अब तो हम नाविक यूज करेंगे क्योंकि भारत का स्वदेशी जीपीएस है ये, ठीक है। ये बातें ध्यान रखनी है। तो आने वाले समय में आपके मोबाइल में जीपीएस नहीं होगा भाई, आपके मोबाइल में जो हमारा देसी वाला जीपीएस है नाविक होगा, ये होगा, ये बात याद रखिएगा। भविष्य में गारंटीड ये मैं कह रहा हूँ, ये नाविक को हम यूज करेंगे, ठीक। नाविक क्या है? Navigation with Indian constellation. Bharat का जो है, भारत की भूमि और भारत के आसपास के क्षेत्रों पर ऊपर सैटेलाइट से क्या है, हमारे लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड को सबको हम जान सकते हैं, हम उसे अपना जो है वास्तविक स्थिति उससे पता लगा सकते हैं। और बेसिकली एक नौवहन या नेविगेशन का काम करती है, हमारी लोकेशन को बता सकती है, ठीक। ये बातें ध्यान रखनी है। तो आज के सेशन में इतनी बातें हम रखते हैं, नेक्स्ट सेशन में कुछ और महत्वपूर्ण बातें भी हम कवर करेंगे, लेकिन जैसा कि मैंने थोड़ा बताया इसका स्टैटिक पार्ट थोड़ा देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। Indian air force, Indian air force की स्थापना वर्ष 1932 में हुई थी और आपको ये पता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था 1939 से लेकर 1945 के बीच में, उन्नीस सौ उनचालीस से 1945। तो 1945 में, उन्नीस सौ उनचालीस के पहले जब पूरी दुनिया क्या है इस प्रकार हम देख रहे हैं अलग-अलग ध्रुवों में विभाजित हो रही थी, और ख़ासकर जो है उस समय हम ब्रिटिश इंडिया हुआ करते थे, तो ब्रिटिशर्स को जो है ये कमी महसूस हुई या ये, ये अंदेशा हो गया कि जापान हम पर भी अटैक करेगा। तो उन्होंने क्या किया, बेसिकली जापान को आंख दिखाने के लिए भारत में क्या है, भारतीय इंडियन एयरफोर्स जो है उन्होंने स्थापित किया। कब किया? 1932 में। याद रखिएगा सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले, और वास्तव में इसे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय यूज भी किया गया था। और आपको पता है हिरोशिमा नागासाकी घटना के बाद जापान तो तबाह हो गया था, सरेंडर कर लिया था, हर चीज हो गया था। तो उस समय क्या है, बेसिकली क्या है, इनके जो यूरोपियन कंट्री की जीत हुई थी उसमें क्या है, यूएसए भी है, उसमें क्या यूके भी है, यूनाइटेड किंगडम भी है। तो उस समय क्या ये स्थापित किया गया था कि इनके लिए द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के खिलाफ युद्ध में हम इसे प्रयोग किए थे।
और जब युद्ध खत्म हुआ है ना, तो 1945 में किंग जॉर्ज सिक्स के द्वारा इंडियन एयरफोर्स के लिए सम्मान भी प्रदर्शित किया गया था और रॉयल की उपाधि उनको दी गई थी। किसको? इंडियन एयरफोर्स को। तो रॉयल इंडियन एयरफोर्स उसका नाम होता, लेकिन भारत, भारत आजाद हो गया तो वो रॉयल वर्ड हटा दिया गया। ये बात क्लियर हो गया है ना। तो यूनाइटेड किंगडम का ऐसा रॉयल एयरफोर्स है ना, तो वैसे इंडिया का रॉयल एयरफोर्स होता। तो ये रॉयल वर्ड किसने दिया? किंग जॉर्ज सिक्स ने दिया था। कब दिया था? सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब खत्म हो गया 1945 में, तब। तब भी तो हम ब्रिटिश इंडिया थे, ये बात ध्यान रखिएगा, है ना। अब ये बात जैसे मैंने बताया था, दुनिया की चौथी बड़ी हम वायुसेना है। इसका हमारा जो एयरफोर्स का जो लाइक हेडक्वार्टर है वो क्या है? नई दिल्ली है। और एयरफोर्स के चीफ को क्या कहा जाता है? एयर चीफ मार्शल कहा जाता है। और जैसे कि हम कहते हैं विक्रम विवेक राम चौधरी, वी आर चौधरी जो एयर चीफ मार्शल है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये इतनी सारी बातें आपको ध्यान रखनी है और आपको इससे रिलेटेड जाते जाते एक इंपॉर्टेंट कंटेंट देके जा रहा हूँ, कभी ना कभी आपको ये हेल्प करेगी, है ना। ये हेल्प करेगी कि इंडियन एयरफोर्स के सबसे बड़े बड़े मिशन क्या हैं। तो ये है इंडियन एयरफोर्स के सबसे बड़े बड़े मिशन, जिसमें कि हमारे पास आता है पहला देखिए ऑपरेशन मेघदूत। तो सियाचिन ग्लेशियर, एक हाई एल्टीट्यूड पर हमारा जो सियाचिन क्षेत्र है, ज़्यादा ऊंचाई पर जो सियाचिन क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा माइनस में होता है, हार्ड कपकपा देने वाली जो ठंड होती है, इस एरिया में हम बात करते हैं ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया इंडियन एयरफोर्स और आर्मी के द्वारा, ताकि उन क्षेत्रों को हम क्या करें, सुरक्षित रह सकें, ताकि पाकिस्तान और चीन पर उस पर नजर ना पड़े, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौरासी में ये जो है हम उसे नियंत्रित करने के लिए हम क्या किए, ये ऑपरेशन चलाए। उसके बाद ऑपरेशन विजय, आपको पता है साइनो इंडिया वॉर, भारत और चीन के बीच की लड़ाई का जो ये समय है, उन्नीस सौ बासठ में भी एयर, इंडियन एयरफोर्स का काम आया था। दूसरा भारत और पाकिस्तान के बीच में देखते हैं कश्मीर युद्ध जो हुआ था, है ना। उसके बाद बांग्लादेश मुक्ति संग्राम, ये पाकिस्तान का दूसरा अटैक था जब यहाँ पे बांग्लादेश पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था। आपको पता है कि इस समय पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान में डिवाइडेड था, और जो पूर्वी पाकिस्तान क्षेत्र जिसे हम वर्तमान में भी क्या कहते हैं, बांग्लादेश कहते हैं, ये उस समय बना नहीं था, तो ये उन्नीस सौ इकहत्तर में बना। इस समय क्या था कि हम पाकिस्तानी आर्मी को ढाका तक खदेड़ के वापस ले गए थे, और इसी समय क्या है, बहुत सारे शरणार्थी, बहुत सारे वहाँ पे जो है जो बांग्लादेशी वो भारत में माइग्रेट करके भी आ गए थे, जो आज भी हम उसके बारे में पढ़ते हैं। तो ये जो बांग्लादेश का क्रिएशन हुआ ये इसी समय हुआ था। इस समय क्या है, बांग्लादेश में जो मुक्ति संग्राम चल रहा था उसको जो लीड करने वाले जो नेता थे शेख मुजीबुर रहमान, उनको जो है पॉलिटिकली क्या है, यानी राजनीतिक रूप से उनको दायित्व दिया गया कि आप देश के आप ही राष्ट्रपिता हो, आप ही सर्वे सर्वा हो, आप अपने देश को संभालिए।
और इस जो बांग्लादेश को जो है क्रिएशन करने में या पाकिस्तान को हराने में जिनका योगदान था, जिस प्राइम मिनिस्टर जिन्हें हम आयरन लेडी भी कहते हैं, वो थी कौन? श्रीमती इंदिरा गांधी, जो अपने बोल्ड डिसीजन, एक मजबूत डिसीजन के लिए वर्ल्ड फेमस थी। ठीक, और अभी भी इनके बारे में कहा जाता है कि भारत के शीर्ष सबसे पावरफुल तीन प्राइम मिनिस्टर में से अगर नाम लिया जाए उसमें गारंटीड मैं कहूँगा कि इंदिरा गांधी तो होंगी ही होंगी, क्योंकि उन्होंने इतना बड़ा बोल्ड डिसीजन दिया था जब आपके सामने, आपके सामने अरेबियन सी में आ, कह सकते हैं कि यूएसए की जो है आ, मतलब वॉरशिप युद्धपोत आ चुका था, इसको ना आंख दिखाते हुए हमने पाकिस्तान को उसके घर में खदेड़ा था और बांग्ला पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे। ये छोटी मोटी बात नहीं है, क्योंकि उस समय भी क्या है यूएसए ग्लोबल पावर हुआ करता था, जैसे आज भी है। ठीक, ये बातें ध्यान रखिएगा। ऑपरेशन पूमलाई और ऑपरेशन, ऑपरेशन कैक्टस, ये बेसिकली दो चीज़ों से रिलेटेड है, एक है मालदीव से रिलेटेड, एक है श्रीलंका से रिलेटेड। ठीक है, मालदीव पर क्या है, मालदीव के तख्ता पलट करने के समय क्या है ये ऑपरेशन चलाया गया था, और एक ऑपरेशन चलाया गया था कैक्टस, जो बेसिकली क्या है, आ, जो कहा जाए कि जो श्रीलंका के जाफना क्षेत्र में जो है, जाफना क्षेत्र में क्या है वहाँ पे लोगों को जो है अब लाइक बचाने के लिए वहाँ पे सिविल वॉर यानी कि घटना हुई थी, सिविल वॉर जैसी बहुत ही जो है भयावह स्थिति थी, तो वहाँ पे हम उनके लोगों को क्या मदद के लिए यह गए थे। ठीक है, तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। करगिल वॉर आप सभी को पता है कि 1999 की करगिल वॉर में इंडियन एयरफोर्स ने सबसे बखूबी भूमिका निभाई थी, जिसके कारण हम पाकिस्तान को फिर से क्या है तीसरी बार हम उसे मात दिए थे, यानी उसे हराए थे। तो फ्रेंड्स आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। तो आपको किसी प्रकार का डाउट है या कुछ भी आपको समझ नहीं आया है, आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं। Thank you so much, have a nice day.